यह विवाहित जोड़ा अपने विवाहित जीवन से काफ़ी खुश था। इनके पास एक नाव थी जिस पर ये दोनों रोज एक झील में घूमने जाते थे और पति बहुत ही अच्छे तरीके से नाव को चलाता था। वह पूरी जिम्मेवारी से नाव को किनारे तक पहुंचाता था। एक दिन घर की तरफ वापस आते हुए उसे एक शरारत सूझी। उसने अपनी पत्नी से कहा, सुनो, देखो, तुम्हें इस नाव को किनारे तक पहुंचाना है और मुझे लगता है कि मुझे दिल का दौरा पड़ा है। उसकी बीबी नाव को बिल्कुल सुरक्षित किनारे तक ले आई। शाम को जब पति आराम से टीवी देख रहा था तो उसकी बीबी कमरे की में आई। वह उसके साथ बैठ गई। उसने टीवी बंद किया और उससे कहने लगी, प्लीज़ किचन में जाओ, मुझे लगता है कि मुझे दिल का दौरा पड़ा है। तुम पहले रसोई की सफाई करना, फिर डिनर तैयार करना और बाद में सारे बर्तन भी अच्छे से साफ कर लेना कर लेना। एक पत्नी रात को देरी से घर आई। जैसे ही अपने बेडरूम में पहुंची तो उसने देखा कि बेड पर कंबल के नीचे दो के बजाय चार पैर हैं। उसने बिना कुछ सोचे समझे बेसबॉल बैट लाया और कंबल पर जोर जोर से मारने लगी। ऐसा करने के बाद वह किचन में गई और पानी पीने लगी। जैसे ही वह डाइनिंग टेबल की तरफ मुड़ी, उसने देखा उसका पति वहां मैगजीन पढ़ रहा है। पति, हाय डार्लिंग, तुम्हारे मम्मी पापा आए हैं और वे सफ़र करके काफ़ी थक गए थे, इसलिए मैंने उन्हें अपने बेडरूम में आराम करने भेज दिया। क्या तुम उनसे मिली? एक शादीशुदा जोड़ा एक बहुत बढ़िया रेस्टोरेंट में बैठे हुए थे। पत्नी सामने वाले टेबल पर बैठे हुए आदमी को बड़ी गौर से देख रही थी, जो कि लगातार शराब पिए जा रहा था। उसके पति ने उसे उस आदमी को देखते हुए देखा, पूछा, क्या तुम उस आदमी को जानती हो? बिल्कुल जानती हूँ, वह मेरा पूर्व पति है और ये पिछले सात साल से पी रहा है, जब से मैंने इसे छोड़ा है। उसके पति ने कहा, यह तो बड़ी आश्चर्यजनक बात है, आज तक किसी ने भी इतना लंबा जश्न नहीं मनाया हो। एक बार एक कारखाने के बाहर नौकरी के लिए इश्तेहार लगा होता है, जिस पर लिखा होता है कि केवल शादीशुदा पुरुष ही आवेदन करें। उस इश्तेहार को पढ़कर एक महिला गुस्से में कारखाने के मालिक के पास जाती है और कहती है, आपने ऐसा इश्तेहार क्यों लगाया है कि सिर्फ शादीशुदा पुरुष ही नौकरी के लिए आवेदन करें? क्या आपको लगता है कि महिलाएं बेवकूफ़ और झगड़ालू होती हैं? यह सुन कारखाने का मालिक जवाब देता है, जी नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। दरअसल हम अपने कर्मचारियों से उम्मीद करते हैं कि वह हर दिए गए आदेश का पालन करें और शादीशुदा पुरुष इसके आदी होते हैं और उन्हें पता होता है कि सामने वाले इंसान के बेफिजूल चिल्लाने के बावजूद अपनी जुबान कैसे बंद रखनी।
<laughs> No, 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 no.
एक बार एक वृद्ध दंपत्ति को लगने लगता है कि उनकी याददाश्त कमज़ोर हो चली है। यह सुनिश्चित करने के लिए कि उन्हें कुछ नहीं हुआ है, वे डॉक्टर के पास जाते हैं। डॉक्टर उनका बारीकी से परीक्षण करने के बाद उन्हें बताता है कि उन्हें कोई बीमारी नहीं है और बुढ़ापे में इस तरह के लक्षण स्वाभाविक हैं। उसके पश्चात डॉक्टर उन्हें महत्वपूर्ण कार्यों को लिखकर रखने की सलाह देता है ताकि वे काम भूले ना। वृद्ध दंपत्ति डॉक्टर का धन्यवाद करके अपने घर चले जाते हैं। उसी रात टीवी देखते समय जब पति उठकर कहीं जाने लगता है तो पत्नी पूछती है, कहाँ जा रहे हो? पति जवाब देता है, रसोई घर में। यह सुन पत्नी कहती है, ठीक है, मेरे लिए एक कप चाय ले आना। पति जवाब देता है, ठीक है, ले आऊँगा। तभी अचानक पत्नी अपने पति से कहती है, मेरे ख्याल से तुम इसे नोट कर लो, नहीं तो भूल जाओगे। पति जवाब देता है, नहीं भूलूंगा। यह सुन पत्नी कहती है, ठीक है, फिर मेरे लिए खाने को आलू चिप्स भी ले आना। पति जवाब देता है, ठीक है, ले आऊँगा। पत्नी पति से एक बार फिर आग्रह करती है, मुझे लगता है तुम अगर लिख लो तो ठीक रहेगा। पति जवाब देता है, नहीं भूलूंगा प्रिय, मुझे याद है तुम्हारे लिए एक कप चाय और आलू चिप्स लाना है। लगभग आधे घंटे बाद पति महोदय एक कटोरी में आइसक्रीम और एक प्लेट में आमलेट लेकर वापस आते हैं। तो यह देख पत्नी चिल्लाते हुए कहती है, देखा मैंने कहा था ना तुम लिख लो वरना भूल जाओगे। अब बताओ मेरा इडली सांभर कहाँ है? एक बार एक महिला की शव यात्रा निकल रही होती है, जिसके आगे आगे एक कुत्ता चल रहा होता है और पीछे बहुत सारे आदमियों की लाइन लगी होती है। तभी रास्ते में एक आदमी की नज़र आगे चल रहे कुत्ते और पीछे चल रही आदमियों की लाइन पर पड़ती है तो उसे बड़ा अजीब लगता। कुछ देर उस सारे मंजर को देखने के बाद जब उस आदमी से रहा नहीं जाता तो वह उस महिला के पति के पास आता है और सारा माजरा पूछता है। आदमी बताता है, भाई साहब ये सब कैसे हुआ? पति, ये जो कुत्ता आगे आगे चल रहा है ना, इसने मेरी पत्नी को काट लिया था, जिस वजह से वह मर गई। आदमी कुछ देर सोचकर, भाई साहब क्या एक दिन के लिए आप ये कुत्ता मुझे उधार दे सकते हैं? पति, जरूर, पर पीछे लाइन में लग जाओ। एक बार एक पति अपनी पत्नी को ताना मारते हुए कहता है, अगर तुम्हें ढंग का खाना बनाना आता हो तो मैं आया की छुट्टी कर देता। पति की बात सुनकर पत्नी को भी गुस्सा आ जाता है तो वह पति से कहती है, सही बात है, और अगर तुम्हें भी ढंग से प्यार करना आता तो मैं भी ड्राइवर की छुट्टी कर देती।
एक बार एक पत्नी अपने पति के बटुए की तलाशी ले रही होती है तो उसे उसमें अपनी तस्वीर मिलती है, जिसे देखकर वह बहुत खुश होती है और दौड़ी दौड़ी अपने पति के पास जाती है और उससे कहती है, जानू मुझे माफ़ कर दो, मैंने तुम्हें हमेशा गलत समझा और तुम पर शक किया, पर उसके बावजूद तुम मुझे इतना प्यार करते हो। पत्नी की बात सुनकर पहले तो पति को कुछ समझ नहीं आया, परंतु फिर भी वह कोई सवाल जवाब नहीं करता। अगले दिन सुबह जब दोनों पति पत्नी एक साथ नाश्ता कर रहे होते हैं तो पति अपनी पत्नी से पूछता है, जानू एक बात बताओ, कल शाम को तुम्हें क्या हो गया था? तुम बड़ा प्यार दिखा रही थी मुझ पर। पत्नी, दरअसल कल शाम को मैं तुम्हारे पर्स की तलाशी ले रही थी तो मुझे उसमें अपनी तस्वीर मिली, जिसे देखकर मुझे एहसास हुआ कि तुम मुझे कितना प्यार करते हो। पत्नी की बात सुन पति हंसकर जवाब देता है, ओ अरे जान, वो तो मैंने तुम्हारी तस्वीर अपने बटुए में इसलिए रखी है ताकि मैं उसे मुसीबत के वक्त देख सकूं। पत्नी, ऐसा क्यों? क्या तुम्हें मुसीबत में मेरी तस्वीर देखकर उस परेशानी से लड़ने की हिम्मत मिलती है? पति, नहीं, दरअसल बात यह है कि जब भी मैं मुसीबत में होता हूँ तो तुम्हारी तस्वीर देखकर मुझे यह एहसास होता है कि जब मैं तुम्हारे जैसी मुसीबत के साथ सारी ज़िंदगी काट सकता हूँ तो यह मुसीबत किस खेत की मूली है।